देशद्रोह के आरोप में मनीष कश्यप अभी वहां पर हैं। पूरे दिन ये मामला चल रहा है, पूरे दिन कोई फैक्चुअल बातें आपको नहीं बताएंगे क्योंकि लोग भावना में आके पत्रकारिता करने लगे हैं और जो उनके समर्थक हैं वही वहां पर भी रहे। यहाँ जो मनीष कश्यप को बीजेपी विधायक से रंगदारी मांगने और बैंक मैनेजर से अभद्रता के मामले में अलग अलग कोर्ट में पेश किया गया। किस केस में है? रंगदारी के केस में है। कौन ये केस चल रहा है इनसे? बीजेपी विधायक का केस चल रहा है। लोग जवाब किसको दे रहे हैं? तेजस्वी यादव को दे रहे हैं। कौन केस कौन किससे साथ चल रहा है? बीजेपी के साथ चल रहा है। ये पूरा कॉन्सेप्ट है। उसके अलावा आज पूरे दिन से उनका चर्चा है क्योंकि भाई उनके सोशल मीडिया पे फॉलोवर हैं और लोग कहा जा रहा है कि उन पर फूल फेंक रहे हैं, ये फेंक रहे हैं। राम रहीम भी निकले हैं ना, तो लोग उन पर फूल फेंक ही रहे हैं। देखिए मनीष कश्यप पर जो केस है उसको लेकर के उनको लाया गया। पहला केस जो उन पर था बीजेपी विधायक से रंगदारी का आरोप था। तो बिहार पुलिस के अनुसार मनीष कश्यप एक आदतन अपराधी है, ये बिहार पुलिस अपने लाइन में कह चुकी है। वो रंगदारी के मामले में मोतिहारी वहाँ बेतिया में उनको पेश किया गया और यहाँ जो पेश किया गया है महात्मा गांधी को गाली देने, उसके अलावा ईओयू ने इन पर जो है रिमांड फिर मांगा है। ये ईओयू ने रिमांड क्यों मांगा है? पूरे दिन का अगर आप चीज देखिएगा तो अलग अलग केस हैं। उनके वकील ने कहा कि हमने जज को कन्विंस किया कि भाई यहाँ पर रहने दिया जाए, वहाँ का कल्चर अलग है, खाना पीना अलग है, काली पा, काला पानी का सजा जैसा लगता है, तो इसलिए कोर्ट ने कहा कि आप यहाँ रह सकते हैं, लेकिन अगर सुनवाई होगी तमिलनाडु आपको जाना पड़ेगा।
आज सुबह से पटना सिविल कोर्ट में मनीष कश्यप का पेशी के लेकर के काफ़ी ज़्यादा भीड़ चल रहा था और बहुत सारे पत्रकार वहां पे सवाल जवाब पूछ रहे थे, लेकिन एक्चुअल में क्या बात हुआ अंदर में वो कोई नहीं बताएंगे। फैक्ट बात आज जान लीजिए। अभी हमारे साथ सन्नी जी हैं, सीनियर पत्रकार। आज सुबह से मनीष कश्यप को लेकर के काफ़ी भीड़ चल रही है और पेशी भी आज मनीष कश्यप हुआ, तो क्या सब हुआ है सुबह में?
देखिए मनीष कश्यप पर जो केस है उसको लेकर के उनको लाया गया। पहला केस जो उन पर था बीजेपी विधायक से रंगदारी का आरोप था। तो बिहार पुलिस के अनुसार मनीष कश्यप एक आदतन अपराधी है, ये बिहार पुलिस अपने लाइन में कह चुकी है। वो रंगदारी के मामले में मोतिहारी वहाँ बेतिया में उनको पेश किया गया और यहाँ जो पेश किया गया है महात्मा गांधी को गाली देने, उसके अलावा ईओयू ने इन पर जो है रिमांड फिर मांगा है। ये एक बड़ा चीज है। ईओयू फिर क्यों रिमांड चाहता है मनीष कश्यप? क्या क्या उसके पास कोई फिर से ठोस सबूत मिला है या कुछ होगा, इसलिए रिमांड मांगा गया। और खबर यह भी आ रही है कि जो रिमांड मांगा गया है उसके बाद मनीष कश्यप का जो है आंसू भी निकल चुका है। ईओयू ने रिमांड क्यों मांगा है? पूरे दिन का अगर आप चीज देखिएगा तो अलग अलग केस हैं। उनके वकील ने कहा कि हमने जज को कन्विंस किया कि भाई यहाँ पर रहने दिया जाए, वहाँ का कल्चर अलग है, खाना पीना अलग है, काली पा, काला पानी का सजा जैसा लगता है, तो इसलिए कोर्ट ने कहा कि आप यहाँ रह सकते हैं, लेकिन अगर सुनवाई होगी तमिलनाडु आपको जाना पड़ेगा। ये कोर्ट का ऑर्डर है। ये भी कोर्ट का ऑर्डर है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का सहारा भी लिया जा सकता है, लेकिन वहाँ पर जो मामला है वो एनएसए का है, राजद्रोह का मामला है, देशद्रोह का मामला है। देशद्रोह के आरोप में मनीष कश्यप अभी वहाँ पर हैं। पूरे दिन ये मामला चल रहा है, पूरे दिन कोई फैक्चुअल बातें आपको नहीं बताएंगे क्योंकि लोग भावना में आके पत्रकारिता करने लगे हैं और जो उनके समर्थक है वही वहाँ पर भी रहे। यहाँ जो मीडिया, जो लार्ज मीडिया है वो यहाँ पर, जहाँ पर हम लोग का ऑफिस है वहाँ पर लोग हैं, आपको भी दिख रहा है। लेकिन पूरे दिन अगर आप उनको देखिएगा तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि मनीष कश्यप को बीजेपी विधायक से रंगदारी मांगने और बैंक मैनेजर से अभद्रता के मामले में अलग-अलग कोर्ट में पेश किया गया। किस केस में है? रंगदारी के केस में है। कौन ये केस चल रहा है इनसे? बीजेपी विधायक का केस चल रहा है। लोग जवाब किसको दे रहे हैं? तेजस्वी यादव को दे रहे हैं। कौन केस कौन किससे साथ चल रहा है? बीजेपी के साथ चल रहा है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट है। उसके अलावा आज पूरे दिन से उनका चर्चा है क्योंकि भाई उनके सोशल मीडिया पे फॉलोवर हैं और लोग कहा जा रहा है कि उन पर फूल फेंक रहे हैं, ये फेंक रहे हैं। राम रहीम भी निकले हैं ना तो लोग उन पर फूल फेंक ही रहे हैं और आसाराम भी निकलेंगे तो फूल फेंक आ ही जाएगा। तो ये बात नहीं, बात होती है फैक्चुअल बात। फैक्चुअल ये है कि ईओयू ने फिर से रिमांड मांगा है और इसी के बाद कहना है कि ईओयू के रिमांड के बाद मनीष कश्यप को शायद ये डर है, इसलिए वो रो, रोने लगा निकलने के बाद। हालांकि उनके समर्थक शेर वगैरह उनको बोलते रहते हैं, लेकिन शेर वगैरह हम रोते देखे नहीं है। दूसरा चीज़ है कि पूरा दिन ये मामला चलेगा। अब मनीष कश्यप पटना बेऊर जेल में रहेंगे। आगे आपका क्या सवाल है दूसरा बताइए।
बताया जा रहा है कि जिस तरह से कल उनको बेऊर जेल में रखा गया था, उसके बाद उनका भाई आते हैं सामने और कहते हैं कि मेरे भाई को सुरक्षित बेऊर जेल में भी नहीं रखा जा रहा है।
जेल प्रशासन का उस पर जवाब आया है, न्यायालय के आदेश के बावजूद भी जेल प्रशासन मनीष कश्यप को नहीं रख रही है, आरोप है। जेल प्रशासन ने सवालिया लहजे में कहा कि आखिर वो बेऊर जेल में मनीष कश्यप को क्यों रखे, जबकि न्यायालय के आदेश बेतिया के जेल में रखने का है। इसको लेकर के मनीष कश्यप के भाई ने वीडियो जारी किया। उसने जो बेऊर जेल है, प्रशासन ने कहा कि हम इनको क्यों रखें, इनको तो ऑर्डर है बेतिया जेल में रखने का, तो यहाँ क्यों रखे, ये इसका जवाब है। लेकिन मनीष कश्यप पर ऐसा क्यों हो रहा है, ये बड़ा सवाल है। मनीष कश्यप के समर्थक में लोग झूठ मूठ के एक तरह से सच लोगों को नहीं बता रहे हैं, सच नहीं बता रहे हैं कि मनीष कश्यप है जिन पर रंगदारी का मामला है, या मनीष कश्यप है जिस पर पिटाई का मामला है, ये वही मनीष कश्यप है जिस पर महात्मा गांधी का गाली देने का मामला है, यही मनीष कश्यप है कि आर्थिक भी कुछ हेर फेर का मामला है, समाज में नफरत फैलाने का मामला है, तमिलनाडु में जाकर के राज्य को अस्थिर करने का मामला में देशद्रोह का मामला है। ये सब चीजें लोग नहीं बताए उनके समर्थक ये आ गए हैं, वो आ गए हैं, फूल चढ़ाया जा रहा है, माला चढ़ाया। भाई समर्थक अंधे होते हैं, हमारे भी समर्थक होंगे ना तो अंधे ही होंगे, आपके भी होंगे तो अंधे ही होंगे। लेकिन जो पत्रकार उसको फैक्चुअल बात बतानी चाहिए। फैक्चुअल बात यह है कि रंगदारी के मामले में आप आए हैं और अब आपको कहा जा रहा है कि आप यहीं रहिएगा। ईओयू ने फिर से रिमांड मांगा है। रिमांड मांगा है तो क्यों मांगा है? क्योंकि उनके पास अगर ठोस कोई प्रमाण होगा तो रिमांड देगी ही। और कहा गया है कि अगर जरूरत पड़ी तो तमिलनाडु भी उनको ले जाएंगे। पूरा मसला चल रहा है, आगे इस पर कोई अपडेट नहीं आया। और
जैसे बताएं कि आपने बीजेपी विधायक को से मारपीट रंगदारी का मामला पर केस जारी, लेकिन उनके जो भी समर्थक हैं वो कह रहे हैं तेजस्वी यादव को लेकर के कह रहे हैं कि ये तेजस्वी यादव का खेल बेल है, उनके द्वारा एनएससीएल लगवाया गया, ऐसा कुछ बताया।
रंगदारी का आरोप, ये अंधापन है, ये बेवकूफ़ी है, ये इसको क्या कहा जाए, ज्ञान की कमी है।
अब भाई जो केस में आप गए हैं, अब अब तेजस्वी यादव ने ना बोला था कि बीजेपी विधायक से मार कर लीजिए आप या रंगदारी कर लीजिए, तो बीजेपी विधायक कह रहा है कि मेरे साथ रंगदारी किया है, तो रंगदारी आप कीजिएगा तो जेल हम जाएंगे। वो कहावत है कि भाई भीम वाला अगर कोई काम करेगा तो भीमे को ना सजा होगा, अर्जुन को थोड़ी सजा होगा। तो आप रंगदारी कर रहे हैं, आप खेतान मार्केट में लोगों को पीट रहे हैं, आप महात्मा गांधी को गाली दे रहे हैं, तो क्या सजा हमको होगा? हो सके हम कुछ गलत करें तो हमको सजा होगा, लेकिन आप, आप कोई महान देवता थोड़ी हैं, आप संविधान से अलग थोड़ी हैं। आप गलती की हैं, आप उसका आज आपको आंसू आ रहा है, आप रो रहे हैं, रोना चाहिए था आपको उस दिन। अगर उस दिन रो लेते, उस दिन मन हल्का कर लेते, जब मार रहे थे दूसरा लोगों को, टेम्पो वाले को, गरीब आदमी को गाली बक रहे थे, हीरो को गाली बक रहे थे, उस दिन अफसोस आता। तो आज रोना नहीं पड़ता, रोना नहीं है, मजबूती से लीजिए, ठीक है। बड़े बड़े नेता पर यहाँ केस हुआ है, लालू यादव पे नहीं चालीस को पचास रो, रो दिया लालू यादव। लड़िए, तरीका है, लड़िए, लड़ाई करिए। बहुत बड़े बड़े नरेंद्र मोदी को गोधरा के मामले में फंसाया गया या उन पर आरोप लगा तो रो दिए वो कि लड़े, लड़िए, रोइए, रोना थोड़ी अच्छा चीज नहीं है, रोइए मत।
तो देखिए पटना के सिविल कोर्ट में आज उनका पेशी था और पेशी में आज जो जिस तरह से दो केसों पर उनकी आज फैसला हुआ और फैसला बता दें कि उनको अब जो है बेऊर जेल यानी पटना के बेऊर जेल में रखा जाएगा। और जिस तरह से तमिलनाडु में।